Hello guys, welcome to my YouTube channel. आप सभी के बीच में एक नई जॉब अपडेट लेकर मैं हाजिर हूं और आज की जो वैकेंसी है वो टेक महिंद्रा कंपनी से निकल के आ रही है। टेक महिंद्रा कंपनी और जो जॉब का लोकेशन आपका रहने वाला है वो नोएडा के अंदर रहने वाला है। आपको बता दें कि टेक महिंद्रा कंपनी नोएडा की टॉप कंपनियों में से एक है और यहाँ पे रेगुलर बेस पे वैकेंसीज निकलती रहती हैं। तो आज की रिक्वायरमेंट हमारी टेक महिंद्रा से है। मैं वीडियो में कंप्लीट डिटेल डिस्कस करूंगा कि क्या यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगी गई है, मेल फीमेल में से कौन इसके लिए आवेदन कर सकता है, सैलरी क्या रहने वाली है और क्या प्रोसेस रहने वाला है यहाँ पे अप्लाई करने का, ये सारी डिटेल मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए, सबसे पहले आपको बता दूं, कंपनी का नाम जैसे कि आपको पता है टेक महिंद्रा कंपनी में रिक्वायरमेंट है। टोटल पोस्ट की बात करूं तो 200 पोस्ट पे यहाँ पे रिक्वायरमेंट निकली हुई है। जॉब लोकेशन आपका नोएडा के अंदर रहने वाला है। जेंडर जो है लड़के और लड़कियां दोनों ही इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो आपकी जॉब प्रोफाइल रहेगी वो कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की रहेगी। कस्टमर सपोर्ट का काम होगा, जो मैं आपको आगे डिटेल में बताऊंगा कि क्या काम आपको करना होगा। वर्किंग डे की बात करें तो फाइव वर्किंग डे होने वाला है, यानी कि एक वीक में आपको दो दिन की छुट्टी मिलने वाली है कंपनी के अंदर, ठीक है। रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें कि आपको आखिर काम करना क्या होगा कंपनी में, तो देखिए आपको कस्टमर के जो कंप्लेन आते हैं, जो भी टेक महिंद्रा का प्रोडक्ट लेते हैं, प्रोडक्ट परचेज करते हैं और उसमें उनको कुछ दिक्कत आ रही है, उनको उनका कुछ कंप्लेन आ रहा है, तो कस्टमर से कनेक्ट करके आपको उन जो कंप्लेंट्स हैं, जो इश्यूज उनको आ रहे हैं, उनको रिसॉल्व करना है। उसकी प्रॉपर आपकी ट्रेनिंग होगी, बताया जाएगा कि कौन सा इशू आएगा तो आपको कैसे रिजॉल्व करना है। वो सब जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपकी प्रॉपर ट्रेनिंग कराई जाएगी। इसके अलावा आपको बता दें कि जो बाहर के कस्टमर होते हैं उनको कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करनी है। कोई नया कस्टमर आप कनेक्ट करता है, आपका प्रोडक्ट लेना चाहता है, तो उससे थोड़ी सी बातचीत करके अपने प्रोडक्ट के बारे में आपको बताना है। तो मेनली कस्टमर सपोर्ट का काम है और टाइमली जो है टाइम से आपको कस्टमर के जो इश्यूज आ रहे हैं, जो क्वेरीज आ रही हैं, उसको सॉल्व करना है। अब यहाँ पे प्रोफाइल की बात कर लेते हैं। देखिए प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे अगर आप ग्रेजुएशन अभी कर रहे हैं, अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं है, अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तब भी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप ग्रेजुएट हैं तब भी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि मिनिमम क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास यहाँ मांगी गई है। फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों ही तरह के कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बता दें कि वर्क फ्रॉम ऑफिस की जॉब रहने वाली है, वर्क फ्रॉम होम आपको नहीं मिलेगा, तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, आपको जॉब करने के लिए नोएडा में ही आना पड़ेगा। साथ ही फ्लुएंट इंग्लिश आपको आनी चाहिए, आपकी कम्युनिकेशन स्किल ज़बरदस्त होनी चाहिए, वो भी इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर, तभी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपको इंग्लिश अच्छे से नहीं आती तो आप इस जॉब के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको पच्चीस हज़ार से लेके चालीस हज़ार रुपये तक मंथली यहाँ पर मिल सकती है। वो आपके इंटरव्यू के ऊपर डिपेंड करेगा, लेकिन पच्चीस हज़ार से लेके यहाँ पे चालीस हज़ार तक सैलरी मिल सकती है। अब देखिए आपको करना क्या है। आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप इस चीज़ का ध्यान दीजिए कि आज जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ, आज की जो डेट है वो है दोस्तों 9 सितंबर 2024। आज की डेट है, मैं एक बार लिख देता हूँ, आज की डेट है 9 सितंबर 2024। और ये पोस्ट आप ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई इस, इसके लिए कर सकते हैं, वो है 20 सितंबर 2024। 9 सितंबर 2024 से, और जो लास्ट डेट है इस वैकेंसी की वो है 20 सितंबर 2024 तक आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई मत कीजिएगा, ठीक है। अप्लाई करने का प्रोसेस क्या होगा? अप्लाई करने का प्रोसेस होगा, आपको आना पड़ेगा गूगल पे। अपने मोबाइल का क्रोम खोल लीजिए या गूगल खोल लीजिए। यहाँ पे आने के बाद आपको लिखना है job live two four seven, J O B L I V E और 247। देखिए ऐसे ही लिखना है आपको, जॉब लाइव 247। इसको लिख के आप सर्च करेंगे तो आपके सामने पहली वेबसाइट खुल के आएगी, ठीक है। इस वेबसाइट को ओपन करेंगे, ये वाली वेबसाइट ओपन होगी। यहाँ पे आपको लिखना है टेक महिंद्रा, यहाँ पे आपको लिखना है टेक महिंद्रा। टेक मही लिख के भी अगर आप सर्च करेंगे तो आपके सामने, एक मिनट थोड़ा सा ये लोड ले रहा है, ये बहुत सारे पोस्ट जो हैं खुल के आ जाएंगे। आपको जो सबसे पहला वाला पोस्ट होगा, दिखेंगे आपको कई सारे, ठीक है, लेकिन आपको क्लिक करना है जो सबसे पहला होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरी डिटेल खुल के आ जाएगी। और इसमें जब आप सबसे नीचे आएंगे, देखिए मैं दिखा नहीं रहा आपको, आपको साइड पे आना पड़ेगा। ये सैलरी है, सैलरी के नीचे ही आपको दो लोगों के नंबर मिलेंगे, जिनका नाम है जिनका नाम है ललित जी और विनय जी। ललित जी और विनय जी का नंबर यहीं पे नीचे आपको मिल जाएगा, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। इन लोगों से आपको कांटेक्ट करना है, कॉल कर लीजिएगा। कॉल नहीं लगता है तो आप व्हाट्सएप के माध्यम से कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जवाब मिल जाएगा। और इन लोगों से आप एक बार डिस्कस कर लीजिएगा, बात कर लीजिएगा। अगर आपकी प्रोफाइल मैच करेगी फिर आ, ये आपको इंटरव्यू का एड्रेस दे देंगे, वहाँ पे आपको आपको इंटरव्यू देना होगा। और अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको जॉब मिल जाएगी। तो दोस्तों बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसका लाभ जरूर उठाइएगा। मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।